पंडित जी, हम देखते हैं कि किसी किसी के घर में शनि और राहु केतु के बुरे प्रभाव की वजह से परिवार में छोटी छोटी बातों पर विवाद हो जाता है, झगड़े हो जाते हैं। तो ऐसे में लौंग का कौन सा उपाय सबसे कारगर साबित होता है?
पहली बात तो ये जानो कि राहु और शनि का जब बुरा प्रभाव घर पर पड़ता है तो घर में होता क्या क्या है। पहला काम तो घर की दीवारों में सीलन आ जाता है। दूसरी बात, घर में जूते चप्पल इधर उधर बिखरे रहते हैं, बर्तन इधर उधर बिखरे रहते हैं, घर में एक अजब तरह की निगेटिविटी होती है। घर में इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स जो है एकाएक खराब हो जाते हैं, टीवी फूक जाती है, फ्रिज खराब हो जाती है, गैस एकाएक लीक करने लगती है, लाइटें बहुत ज़्यादा ख़राब होती हैं, घड़ियां बंद पड़ जाती हैं, घड़ी अपने आप दीवार से गिर जाती है। तो ये सब बहुत बुरा प्रभाव है राहु और शनि का। घर में छिपकलियां बहुत दिखाई देने लगती हैं। तो ऐसे में छोटी छोटी बात घर में बड़े विवाद का कारण बन जाती है। तो मैं आपको बताना चाहूँगा इसका उपाय, लौंग, राई, राजमा, उड़द की दाल का आपको कम से कम सेवन करना चाहिए, कम से कम इस्तेमाल करना चाहिए। ना तो आपको लौंग खाना चाहिए, ना तो आपको राई खाना चाहिए, ना तो आपको राजमा खाना चाहिए, ना आपको काली उड़द की दाल खाना चाहिए। इसका सेवन बिल्कुल कम से कम करें या ना करें। कहीं मजबूरी हो तो भले इसे खाएं, लेकिन अगर राहु और शनि खराब है तो इसका सेवन बिल्कुल भूल करके भी ना करें।